हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK with Azim YouTube channel में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है अपररूपता। देखिए अपररूपता जो है ये समस्थानिक और समभारिक नहीं होता है। अपररूपता एक अलग चीज़ है। समस्थानिक क्या होते हैं कि जिनके परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो, वो कहलाते हैं समस्थानिक। और समभारिक वे होते हैं जिनके द्रव्यमान संख्या समान होते हैं लेकिन परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न। तो ये चीज़ें अलग है। ये चीज़ इसमें परमाणु क्रमांक और द्रव्यमान संख्या दोनों होते हैं, समान होते हैं, ये कहलाते हैं अपररूप। अपररूप का अर्थ होता है एक ही तत्व के कई रूप जिनके रासायनिक गुण तो समान होते हैं लेकिन भौतिक गुण अलग अलग। भौतिक गुण का होता है मतलब रंग रूप में किस टाइप का है वो, क्योंकि समस्थानिक जो अपररूप जो होते हैं ये केवल अलग होते हैं। क्यों? क्योंकि इनका परमाणु स्ट्रक्चर जो होता है यानी एटॉमिक स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है, तो वो पदार्थ देखने में अलग होते हैं, पर वास्तव में मौलिक रूप में वो एक ही होते हैं। तो अपररूप क्या होते हैं? एक तत्व के भिन्न भिन्न रूप जिनके रासायनिक गुण समान किंतु भौतिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं, अपररूप कहलाते हैं, यानी कई रूप होते हैं। अब देखिए हम जो यहाँ पे पढ़ेंगे अपररूप, वे कार्बन, फास्फोरस, सल्फर और ऑक्सीजन के बारे में पढ़ेंगे। इन तीन, इन चार तत्वों के अपररूप के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कार्बन के अपररूप। कार्बन के, के अपररूप को कुछ दो भागों में बांटा गया है। एक को कहते हैं क्रिस्टलीय और एक को कहते हैं अक्रिस्टलीय। क्रिस्टलीय का अर्थ कि एक उसके एटॉमिक स्ट्रक्चर एक आकृति में सजे हुए हों, कहलाता क्या है? क्रिस्टलीय। और अक्रिस्टलीय जिसकी कोई परमाणुओं की व्यवस्था न हो आपस में जुड़ने की। इसमें आता है हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन और graphene आता है। graphene हाल ही में खोजा गया एक नया अपर रूप है कार्बन का। उसके बाद और क्रिस्टलीय में कोयला, चारकोल, कोक और काजल आता है। ठीक है, देखिए ये कोयला, चारकोल, कोक के बारे में मैंने ईंधन में पढ़ाया है, लेकिन यहाँ पर भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूंगा। पहला आता है हीरा और ग्रेफाइट। हीरा और ग्रेफाइट के बारे में जान लीजिए। यहां पर आइए, देखिए कार्बन का ये सबसे शुद्ध रूप कौन सा है? हीरा है। और दूसरा सबसे शुद्ध रूप कौन सा है? तो वो है ग्रेफाइट, यानी ये अशुद्ध रूप है लेकिन दूसरा शुद्ध रूप कार्बन का। अब ग्रेफाइट जो है कि जो स्ट्रक्चर होती है कार्बन के, ये चतुष्फलकीय होते हैं, यानी ये इस तरह से मिलकर लगे होते हैं। मैंने कुछ बनाने का किया है यहाँ पे कोशिश, यानी केवल चतुष्फलकीय होते हैं, जबकि ग्रेफाइट के क्या होते हैं? षष्ठकोणीय होते हैं, कार्बन परमाणुओं के आपस में जुड़े होने की आकृति। इसलिए ये क्या होते हैं, ये जो जुड़े होते हैं ये विद्युत के कुचालक होते हैं, क्या? क्योंकि यहाँ पे तीन जुड़ा, यहाँ पे भी बांड होते हैं जुड़े हुए। लेकिन ग्रेफाइट में क्या होता है, जब ये जुड़ते हैं तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन जो है बच जाता है, जिससे ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, जबकि क्या होता है, यह हीरा विद्युत का कुचालक है। हीरा जो है वो सबसे कठोर है पदार्थ, जित-, जितने भी पदार्थ मिले हैं वे सबसे कठोर है। हीरा धातु नहीं है, अधातु है, कार्बन का रूप है, शुद्ध रूप। लेकिन समस्त तत्वों को जोड़ा जाए तो सबसे कठोर कौन सा होगा, वो है कार्बन, आ, हीरा। और सबसे अगर कठोर धातु की बात की जाए तो वो कौन सा है, प्लेटिनम। तो ये दोनों में फर्क आपको समझना है। अब क्या होता है, ग्रेफाइट जो बनता है वो एंथ्रासाइट कोयले को ताप दाब दिया जाए तो वो बन जाएगा ग्रेफाइट, और ग्रेफाइट को जब ताप और दाब दिया जाए प्लेटिनम की उपस्थिति में या इस तरह के उत्प्रेरक में तो वो बनता है हीरा, यानी ग्रेफाइट से ही बनता है हीरा। अगर हीरे को ताप दिया जाए तो वो बन जाएगा ग्रेफाइट, कार्बन बन जाएगा। अगर आप हीरे को आग में डाल के जला देंगे ताप पर तो वो बन जाएगा कोयला ही बनेगा, क्योंकि वास्तव में ये कार्बन का सबसे शुद्ध रूप है। अब देखिए यहाँ पे हीरे का इस्तेमाल कहाँ होता है, आभूषण में धातुओं को काटने में होता है, क्योंकि ये कठोर है। हीरे को नापते हैं कैरेट में, एक कैरेट बराबर 200 मिलीग्राम के बराबर होता है, एक कैरेट बराबर 200 मिलीग्राम के बराबर होता है। और सोने वाला जो होता है कैरेट, वे प्रतिशत को दर्शाता है कि कितना इसमें तांबा मिला हुआ है। ग्रेफाइट का इस्तेमाल जो होता है पेंसिल में होता है, पेंसिल जो निब होती है आगे वाली जिससे हम लोग लिखते हैं, ग्रेफाइट होता है। स्नेहक के रूप में चिकना होता है, ये नरम है। सेल में जो, जो सेल आती है हम लोगों की, हेक्लांसी सेल जो आती है, जो चार्ज नहीं मतलब होती है ये घड़ियों में, टार्चों में, उसमें इस्तेमाल होता है। जो छड़ होता है वो ग्रेफाइट का छड़ होता है। graphene बनाने में graphene का निर्माण भी ग्रेफाइट द्वारा होता है। तो ये थे कार्बन और ग्रेफाइट के कुछ अंतर है ये। तो ग्रेफाइट चालक है और जबकि ये कुचालक। अब आते हैं दूसरा आता है, थर्ड वाला आता है graphene. देखिए graphene की खोज आंद्रे जिम एवं कॉन्स्टेंटाइन नोवस, नोवोसेलोव ने किया था। ये जो दो साइंटिस्ट थे, आंद्रे जिम एवं कॉन्स्टेंटाइन नोवोसेलोव, ये लोग सन 2005 में ये लोग इसकी खोज किए और 2010 में इन लोगों को इस खोज के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया। graphene कार्बन का एक नया खोजा गया अपर रूप है। graphene एक पतली लेयर है, कार्बन के परमाणुओं की एक पतली लेयर है ये, और लगभग ये कार्बन का सबसे हल्का अपर रूप है। इसका इस्तेमाल इलेक्ट्रॉनिक उद्योग में होता है और आगे और संभावनाएं हैं। जितने भी कैपेसिटर बन रहे हैं, सुपर कैपेसिटर, उनमें इन्हीं का इस्तेमाल होता है। तो भविष्य में बैटरी को ये रिप्लेस करेगा। कौन सा? graphene. तो graphene जो है यह इतने पतली होती है लेयर कि जल को छानने के लिए भी इसका इस्तेमाल आने वाले समय में होगा। अभी ये रिसर्च अवस्था में है, लेकिन ये आने वाले समय में जो हमारे सेल हैं, बैटरियां बड़ी बड़ी हैं, उनको छोटा बना देगा और पावर को भी बढ़ा देगा। तो graphene को जानिएगा। उसके बाद आता है fullerene. Fullerene को इसको कहते हैं कार्बन साठ भी कहा गया है। इसकी खोज थे क्रोटोकार्स एवं इस्माइली ने किया था उन्नीस सौ छियासी में। इसकी संरचना क्या होती है? फुटबॉल के संरचना के बराबर या फुटबॉल के संरचना की तरह होती है। जैसे आप इसे देखें, फुटबॉल जैसे बना होता है इस तरह से इसके ये कार्बन, ये काला काला भाग है, जानिए ये कार्बन है। कार्बन इसी तरह आपस में मिले होते हैं, इस तरह पूरा एक गोल एक अणु बना लेता है, जैसे फुटबॉल होता है। और इसमें जैसे खांचे बने होते हैं, ये बॉन्ड हो गया इनका। और जो काला काला मैं दिखाया हूँ यहाँ पर ये वाले हिस्सों में, ये हो गए इसके अणु होते हैं, एक एक परमाणु होते हैं। अब मिलकर ये साठ मिलकर एक संरचना बनाते हैं जिसको fullerene कहा गया। फ्लोरीन नहीं, fullerene. ये कार्बन का भी अपररूप है। अब क्या होता है कि कार्बन एक fullerene का एक अणु कार्बन के साठ अणुओं से मिलकर बना होता है। ये गोल होता है बिल्कुल, इसलिए इसको बकी बाल भी कहा गया है, क्योंकि ये गेंद की तरह होता है। यह कार्बन का सबसे क्रियाशील रूप है और ये ज़्यादातर मिलता है कालिख में, काजल उजल में मिलता है ये, इसीलिए इसका काम हुआ। इसका अभी खोज के ही दौरान ये लोग हैं अभी। अब ये थे कार्बन के अपर रूप। कार्बन का दूसरा अक्रिस्टलीय रूप है कोयला। इसके बारे में हम लोग ईंधन में पढ़े हैं, अगर आप ईंधन वाला चैप्टर नहीं देखें तो उसे जाके देखिए। चारकोल, लकड़ी को क्या करते हैं, ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में गर्म करने पर प्राप्त होता है चारकोल। कोक कोयले के भंजन आसवन द्वारा होता है प्राप्त, इसी कोयले के भंजन आसवन द्वारा। काजल, हाइड्रोकार्बन को जलाने पर जो कालिख होती है जमी, वो होती है काजल, आंखों में लगाने के लिए। इसके बारे में मैंने ईंधन वाले में बताया है। अब आता है अपर रूप फास्फोरस का। हम, हम पहले लेंगे, इसके बाद अब फास्फोरस। फास्फोरस दो ही टाइप के होते हैं अपर रूप, एक को कहते हैं सफेद फास्फोरस और एक कहते हैं लाल। एक सफेद एक को लाल। इसका सूत्र होता है पी फोर। यह अत्यधिक क्रियाशील है, वायु में छोड़ेंगे ये जलने का जलता है और ऑक्सीजन से क्रिया करके फास्फोरस पेंटा ऑक्साइड बना लेता है। बहुत तेजी से क्रिया करता है, इसलिए इसको जल में डुबाते हैं। यहाँ ध्यान देने वाले, फास्फोरस को जल में डुबाते हैं। एक चीज है जिसको हम लोग डुबाते हैं तेल में, क्या है वो? पोटेशियम और सोडियम को हम लोग डुबाते हैं तेल में, इनको हम लोग पानी में, क्योंकि फास्फोरस 30 डिग्री होते होते तापमान पे जलता है ये, इसीलिए इसको पानी में डुबाकर रखते हैं। इसको हवा में छोड़ेंगे तो ये चमक उत्पन्न करता है, इसलिए ये अंधेरे में चमकता है और यह फ्लोरेसेंट टाइप का है।
और यह प्रकाश जो छोड़ता है वो पीले रंग का छोड़ता है। इसकी ज्वाला जो होती है आपके हाथ को जलाएगी नहीं, इसकी ज्वाला होती है ठंडी, ठीक है। इसका इस्तेमाल चूहा मारने की दवाओं में, आतिशबाजी में और फास्फर ब्रांज नामक मिश्र धातु बनाने में होता है। और सफ़ेद फास्फोरस को अगर हवा में देर तक छोड़ दिया जाए तो इसका रंग बन जाता है पीला, यानी पीला और सफ़ेद फास्फोरस एक ही है। इसके बाद आता है लाल फास्फोरस, इसका है सूत्र P2। यह निष्क्रिय है, ये तेजी से क्रिया करता नहीं है। इसका इस्तेमाल जो होता है माचिस उद्योग में होता है। यहाँ अगला आता है सल्फर। सल्फर का आणविक सूत्र S8। ये देखिए, ये होता है पीला सल्फर, इसको कहते हैं अल्फा सल्फर। यह सबसे अस्थाई और सबसे अधिक मात्रा में मिलने वाला सल्फर है, यह हर जगह मिलता है और इसका इस्तेमाल सबसे अधिक होता है। दूसरा आता है बीटा सल्फर, इसको कहते हैं सफेद गंधक। तीसरा आता है गामा सल्फर, यह सबसे कम मिलने वाला सल्फर है, इसको कहते हैं सफेद नर्म सल्फर या प्लास्टिक सल्फर। सल्फर का इस्तेमाल कहाँ कहाँ पे है, यानी गंधक का? पहला कीटनाशक के इस्तेमाल में, चर्म रोग में, गन पाउडर बनाने में, औषधि में, फंजीसाइड के रूप में यानी फफूंद के रूप में जहाँ पे कहीं दवा बनाने में, रबर के वल्कनाइजेशन में इसका इस्तेमाल होता है। किसका? फास्फोरस का, आ, सल्फर का। तो सल्फर यहाँ यहाँ इस्तेमाल होता है। उसके बाद आता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन दो इसके अपर रूप हैं, एक को कहते हैं ऑक्सीजन जो हमें मिलता है और एक कहते हैं ओजोन O3, एक का है O2 और एक का है O3। इसको ऑक्सीजन को जो जो ये वाला है ऑक्सीजन, इसको O2 कहते हैं, इसी को कहते हैं प्राण वायु या जीवनदायी वायु। और यह जब आप इसको द्रवीय अवस्था में ले आएंगे तो यह हल्के आसमानी रंग का नीला दिखाई देता है और हमारे इन्वायरमेंट में पूरे वायुमंडल में यह 21% गैसों में से है। इसका भाग क्या है? 21% है। और ज़्यादातर इस ये क्रिया करता है धातुओं से या अधातुओं से और उनके ऑक्साइड में उसको परिवर्तित करता है। इसका इस्तेमाल जो होता है कृत्रिम श्वसन में या गोताखोरी में होता है। कृत्रिम श्वसन या गोताखोरी में इसका इस्तेमाल डायरेक्ट नहीं होता है क्योंकि ये गैस जो होती है ठंडी है। जब ये सिलेंडर से बाहर आती है तो बहुत ठंडी होती है, जिससे कि ठंडा आपको एहसास होगा। तो उसमें मिलाते हैं हीलियम गैस। इस तरह से गोताखोर इस्तेमाल करते हैं हीलियम गैस का मिश्रण, ऑक्सीजन और हीलियम गैस का मिश्रण। यह बहुत ही ज्वलनशील तो नहीं है पर बहुत ज़्यादा जलने में सहायक है यह गैस। सुलगती हुई चीज़ में लगा देगा आग, कौन? ऑक्सीजन। और इसका इस्तेमाल इसीलिए रॉकेट उद्योग में होता है, द्रव द्रवित ऑक्सीजन का इस्तेमाल वहां पर होता है। अगला आता है ओजोन। इसकी खोज किए थे वान मारम ने किया था और नामकरण इसका शानबीन ने किया था। और हमारे इन्वायरमेंट में यह क्षोभ समताप मंडल के निचले परत पर मिलता है ये, और यह हानिकारक पराबैंगनी किरणों को आने से रोकता भी है। और सबसे और अगर ये छिद्र हट जाए तो ज़मीन पर यूवी रे आ जाएगा। अगर वायुमंडल वाला आप मेरा चैप्टर नहीं देखे हैं तो आप भूगोल के प्लेलिस्ट में जाइएगा और वहाँ पे मैंने इसके बारे में video बनाया है कि ये क्या होता है। ठीक है, ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाते हैं। ठीक है, इसके बारे में मैंने पूरी पूरी बात बताई है। इसके बाद यह बनता कहाँ पे है, या तो ये यूवी रे पड़े ऑक्सीजन पे तब बनेगा, या कहीं पर स्पार्किंग हो, ऑक्सीजन हो तब बनता है। ऑक्सीजन के चैम्बर में स्पार्किंग से ये बनता है, या वेल्डिंग वेल्डिंग जहाँ पे होती है वहाँ पर यूवी रे भी बाहर आता है और वहाँ पे ये ओजोन गैस भी बाहर आता है, या फोटो कॉपी वाली जो होती है मशीन वहाँ पर भी ये गैस बनती है। यह रंग में गाढ़ा बैगनी कलर की गैस है, दुरावस्था में आएगी तो, और यह जहरीली है गैस, और इसकी महक सड़े हुए मछली की तरह होती है, इसलिए यह जहरीली है। और इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है? हमारे लाइफ में ओजोन गैस का इस्तेमाल जल को शुद्ध करने में एवं कीटनाशक में होता है, और कहीं-कहीं चीज़ों को ब्लीच करने में भी इसका इस्तेमाल होता है, जैसे ऊन ऊन को और जल को साफ करने में। तो इससे क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं, जो मैंने आपको बातें बताई हैं। अपरू-, अपररूपता से कार्बन, फास्फोरस, सल्फर और ऑक्सीजन, इन्हीं से परीक्षा में सवाल आते हैं। तो आप इन टॉपिक को समझ लीजिए। अगर आप इसे उतारना चाहते हैं तो उतार लीजिए, इससे अधिक सवाल परीक्षा में नहीं आते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा है तो इसे करिएगा लाइक और कमेंट करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको करिएगा सब्सक्राइब, और पढ़ने वाले लोगों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलते हैं हम एक अगले video में, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।